हेलो एवरीवन, आप सभी का Cheezy Code में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग अपनी ऐप को इम्प्रूव करेंगे जो हमने लास्ट वीडियो में बनाई थी, उसमें कुछ कुछ चेंजेस करेंगे। तो सबसे पहला चेंज जो है वो हम ये करेंगे कि इसकी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ब्लू स्क्रीन आ रही है, इसको हम लोग फुल स्क्रीन करेंगे। मतलब इस एक्टिविटी को हम लोग फुल स्क्रीन करेंगे, देखेंगे कि इसको फुल स्क्रीन कैसे करते हैं। उसके साथ साथ देखेंगे कि API जो है वो अभी ट्वेंटी रिजल्ट से रिटर्न कर रही है, तो उसमें पेजिंग कैसे लगाते हैं वो देखेंगे। तो Android में एक पेजिंग लाइब्रेरी भी आती है जिसका हम लोग यूज़ करेंगे फ्यूचर वीडियोज़ में, बट अभी के लिए यहाँ पे हम देखेंगे कि कैसे लगा सकते हैं पेजिंग। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस एक्टिविटी को फुल स्क्रीन करते हैं, देखते हैं फुल स्क्रीन कैसे करते हैं हम किसी एक्टिविटी को। तो जितनी भी हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं उसके ऊपर एक थीम अप्लाइड होती है। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ अपनी मैनिफेस्ट फाइल के अंदर। तो यहाँ पे आप देखेंगे थीम जो है वो ये वाली लगी हुई है, इसके ऊपर ऐप थीम वाली एक थीम लगी हुई है हमारी एप्लीकेशन पे। मतलब जितनी भी हमारी एक्टिविटीज़ होंगी उस पर ये वाली थीम लगी हुई है। आप एक्टिविटी पे भी थीम लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं एक पर्टिकुलर एक्टिविटी पे थीम लगा सकता हूँ, तो आप इस तरीके से इस पर थीम लगा सकते हो। बट अभी हमारी एप्लीकेशन के अंदर सिर्फ एक ही एक्टिविटी है, तो मैं अपनी ऐप थीम में ही चेंज करूँगा। तो यहाँ पे मैं इस पर कंट्रोल क्लिक दबाता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग कुछ एट्रीब्यूट्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ फुल स्क्रीन। तो यहाँ पे हम ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और इसको मैं यहाँ पे ट्रू कर देता हूँ। उसके बाद एक और चेंज करेंगे इसके अंदर, आइटम नेम विंडो बैकग्राउंड। तो ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे हम लोग, Android कोलन विंडो बैकग्राउंड, और इस पर यहाँ पे मैं नल असाइन कर दूंगा। तो ये दो स्टाइल्स हैं हमारे पास जिसके थ्रू हम इसको फुल स्क्रीन करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास नो एक्शन बार लगा हुआ है। तो इसको दोबारा से रन करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी जो हमारा कलर है वो ब्लू कलर ही आ रहा है। इसको स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फुल स्क्रीन हो गई है। हमारा पिंक कलर जो है वो ऊपर तक आ रहा है, मतलब ये जो हमारी एक्टिविटी है वो फुल स्क्रीन हो गई है। तो इन दोनों एट्रीब्यूट की मदद से हम लोग इसको फुल स्क्रीन करते हैं। तो अभी हमारे इस प्रोजेक्ट के अंदर जो टारगेट वर्जन है वो ट्वेंटी वन है, मतलब API का लेवल ट्वेंटी वन यूज़ कर रहे हैं हम लोग। तो उसके नीचे के जितने भी वर्जन्स हैं उस पर आपको चेक करना होगा कि ये फुल स्क्रीन आ रही है कि नहीं। तो उसके लिए आपको कुछ चेंजेस करने पड़ सकते हैं। तो मेक श्योर करें कि आप गूगल कर लें कि आपको पर्टिकुलर वर्जन पे फुल स्क्रीन करना है तो कैसे करेंगे। बट ट्वेंटी वन के लिए ये दोनों प्रॉपर्टीज़ काम कर जाएंगी। तो फुल स्क्रीन करने के लिए अगर आपको कोई कोड देखना है तो यहाँ से भी आप देख सकते हो। ये हमारे पास प्री बिल्ड टेम्पलेट्स होती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास फुल स्क्रीन एक्टिविटी का एक टेम्पलेट है। तो इसके अंदर आप देख सकते हो कि क्या कोड लिखा हुआ है, तो वो आप अपने प्रोजेक्ट में इंक्लूड कर सकते हो। तो इस तरीके से हम लोग किसी एक्टिविटी को फुल स्क्रीन करते हैं। तो इसके अंदर हम लोग डिफरेंट थीम्स भी बना सकते हैं। मतलब आपकी एप्लीकेशन के अंदर मल्टीपल एक्टिविटीज़ हो सकती हैं, आपको मल्टीपल एक्टिविटीज़ पे मल्टीपल थीम्स लगानी है तो वो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। तो ये था हमारा फुल स्क्रीन के बारे में। तो आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारा एक गेट न्यूज़ वाला फंक्शन था जहाँ पे आप देख सकते हो हमने पेज नंबर पास किया था। तो अभी बाय डिफॉल्ट इसके अंदर मैंने वन पास किया है, मतलब जितना भी हमारा डेटा आ रहा है वो फर्स्ट पेज का डेटा है, उसके अंदर सिर्फ ट्वेंटी न्यूज़ ही हैं अभी। तो एक बार अपनी API पे चलते हैं। तो ये मैंने टॉप हेडलाइंस वाला एंड पॉइंट कॉल किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल रिजल्ट जो हैं वो थर्टी एट हैं, मतलब जो टोटल आर्टिकल्स हैं वो थर्टी एट हैं, बट ये अगर आप काउंट करोगे तो ये ट्वेंटी हैं।
और ट्वेंटी हमारी ऐप के अंदर डिस्प्ले हो रहे हैं। तो नेक्स्ट पेज के लिए मुझे इस पेज नंबर को इंक्रीमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पेज टू के लिए कॉल किया है और ये एटीन रिजल्ट्स हैं। तो eighteen plus twenty is thirty eight, तो टोटल थर्टी एट रिजल्ट्स हैं हमारे पास। अगर मैं पेज थ्री यहाँ पे कॉल करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी रिजल्ट नहीं आया है, क्योंकि हमारे पास जो टोटल रिजल्ट्स हैं वो थर्टी एट हैं, इसलिए यहाँ पे कोई भी डेटा नहीं आया। तो पेज थ्री में हमारे पास कोई डेटा नहीं आएगा। तो देखेंगे कि इसको कैसे प्रिवेंट करेंगे कि मल्टीपल कॉल्स ना जाएँ जब हमारा काउंट पूरा हो जाए, मतलब अगर हमारे पास थर्टी एट रिजल्ट्स आ चुके हैं तो नेक्स्ट कॉल ना जाए। तो अपने कोड पे चल के इसको इंप्लीमेंट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक पेज नंबर के लिए वेरिएबल बनाऊँगा और इसको मैं असाइन करूँगा वन से। उसके बाद मैं इसको यहाँ पे चेंज कर देता हूँ और इसको यूज़ करते हैं हम लोग पेज नंबर को। तो यहाँ पे मैंने इसको चेंज करके पेज नंबर कर दिया है कि ये पहले फर्स्ट पेज का डेटा लाएगा। अब मुझे नेक्स्ट पेज के लिए डेटा लाना होगा तो मैं इस वेरिएबल को इंक्रीमेंट कर दूँगा। तो जैसे ही मेरे पास फर्स्ट टाइम डेटा आएगा तो हमें टोटल काउंट पता चल जाएगा आर्टिकल्स का कि कितने हमारे पास न्यूज़ आर्टिकल्स अवेलेबल हैं। तो अगर मैं न्यूज़ क्लास के अंदर जाता हूँ तो यहाँ पे हमने एक टोटल रिजल्ट्स नाम का वेरिएबल बनाया है जिसके अंदर हमारे पास डेटा आएगा, क्योंकि ए पी आई जो है हमें थर्टी एट भी रिटर्न करती है कि कितने रिजल्ट्स हैं उनके पास टोटल। तो इसको भी एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ टोटल रिजल्ट्स के नाम से और इसको मैं माइनस वन से इनिशियलाइज करूँगा। अब जैसे ही हमारी कॉल सक्सेसफुल होगी तो यहाँ पे मेरे पास डेटा आ जाएगा कि कितने आर्टिकल काउंट है मेरे पास। तो यहाँ पे मैं उसको वेरिएबल में स्टोर कर लूँगा, total results equal to news dot total results. तो इस तरीके से हमारे पास टोटल काउंट आ जाएगा कि भैया हमारे पास इतने ही आर्टिकल्स हैं। बाय डिफ़ॉल्ट जो ए पी आई का पेज साइज़ है वो ट्वेंटी है, मतलब वो एक टाइम में ट्वेंटी रिजल्ट्स ही भेज रही है। तो अगर मैं थर्टी एट आर्टिकल्स की बात करूँ तो दो रिक्वेस्ट माननी पड़ेंगी मुझे। पहले रिक्वेस्ट में ट्वेंटी आर्टिकल्स आएंगे, दूसरी रिक्वेस्ट में एटीन आर्टिकल्स आएंगे मेरे पास। तो देखते हैं उसका कोड कहाँ लिखेंगे। तो ये वाला जो हमारा कोड है वो स्वाइप करने वाला कोड है। जैसे हम लोग स्वाइप करते हैं तो ये इवेंट रेज होता है हमारे पास, ये वाला मेथड कॉल होता है हमारे पास। तो यहाँ पे हम लोग लॉजिक लिखेंगे कि जैसे ही हम लोग अपनी लिस्ट के एंड पे पहुँच रहे होंगे तो हम लोग नेक्स्ट सेट ऑफ डेटा ले आएंगे। तो यहाँ पे थोड़ी सी लॉग स्टेटमेंट लगाता हूँ मैं, लॉग डॉट डी, और यहाँ पे एक टैग बना लेते हैं, वैल टैग, और इसको मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ मेन एक्टिविटी। आप कुछ भी दे सकते हैं टैग में। उसके बाद यहाँ पे टैग को पास कर देंगे सबसे पहले। तो लेआउट मैनेजर के अंदर कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जिनका हम लोग यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ फर्स्ट विजिबल आइटम, और यहाँ पे लिखूँगा मैं dollar layout manager dot get first visible item position. इसका यूज़ करेंगे हम लोग। इसी को कॉपी कर लेते हैं एक बारी और, और एक और वैल्यू को प्रिंट कराते हैं, टोटल काउंट, और यहाँ पे मैं कॉल कराऊंगा layout manager dot item count. तो ये दो वैल्यू लॉग कराते हैं, देखते हैं क्या रिस्पॉन्स आता है। तो ये हमारी एक्टिविटी रन हो चुकी है। अब ये जो हमारा कोड था वो मैंने स्वाइप पे लिखा था, मतलब जैसे ही आप फर्स्ट टाइम स्वाइप करेंगे तब ये लॉग होगा। तो मैं इसको एक बार स्वाइप करता हूँ तो टोटल आइटम्स जो हमारे RecyclerView में है वो ट्वेंटी हैं और जो फर्स्ट विजिबल आइटम है वो इस समय फर्स्ट हो रखा है, मतलब ये ज़ीरो से शुरू होता है। तो ये जो हमारे आइटम्स है वो ज़ीरो से शुरू होते हैं, तो ये नाइनटीन तक जाएगा। तो एक बार मैं इसको एंड तक स्क्रॉल करता हूँ, देखते हैं क्या आउटपुट आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ तो हमारी आइटम्स लॉग हो रही हैं। तो ये हमारी लास्ट आइटम है और यहाँ पे आप देख सकते हैं आउटपुट फर्स्ट विजिबल आइटम में हमारे पास नाइनटीन आ रहा है क्योंकि ये ज़ीरो से शुरू होता है और टोटल काउंट जो है वो ट्वेंटी है। तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे ही हमारा कैरोसेल एंड पे पहुँच रहा होगा हमारी लिस्ट के, मतलब कुछ चार पांच आइटम्स ही बची होंगी, तो हम लोग नेक्स्ट पेज के लिए रिक्वेस्ट मार देंगे। तो वो वाला लॉजिक हम लोग यहाँ पे लिखेंगे। तो यहाँ पे मैं वो लॉजिक लिखता हूँ, फिर एक्सप्लेन करूँगा उसको। तो यहाँ पे मैं लॉजिक लिखता हूँ if total result जो हैं अभी वो बड़े हैं हमारे लेआउट मैनेजर के आइटम काउंट से, and layout manager dot get first visible item position is greater than equal to layout manager dot item count minus five. तो इसको मैं यहाँ से कोलैप्स कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग अपना नेक्स्ट पेज का डेटा लाएंगे। तो क्या होगा, जैसे ही हमारी फर्स्ट कॉल जाएगी तो हमारे पास टोटल रिजल्ट्स आ जाएंगे कि हमारी ए पी आई कितने रिजल्ट्स दे सकती है, चालीस रिजल्ट दे सकती है, पचास रिजल्ट दे सकती है, तो वो काउंट होगा मेरे पास। तो करंटली ये काउंट जो है वो थर्टी एट है और लेआउट मैनेजर का जो आइटम काउंट है वो मुझे ये बताता है कि इसके अंदर अभी कितने आइटम्स हैं। तो अगर टोटल रिजल्ट जो है वो थर्टी एट है और इसके अंदर अभी फर्स्ट टाइम ट्वेंटी होगा तो thirty eight is greater than twenty होगा, मतलब अभी हमारे पास ए पी आई में रिजल्ट्स हैं तो हम कॉल मार सकते हैं। तो ये वाली जो कंडीशन है वो ये इंश्योर करेगी कि जब हमारे पास पूरा डेटा आ चुका है तो हम दोबारा रिक्वेस्ट ना भेजें। मतलब जब हमारा आइटम काउंट जो है वो थर्टी एट हो चुका होगा तो हम दोबारा रिक्वेस्ट नहीं भेजेंगे। तो उसके लिए ये मैंने कॉल लगाई है यहाँ पे। तो लेआउट मैनेजर का जो आइटम काउंट है अगर वो थर्टी एट हो जाता है तो दोबारा रिक्वेस्ट नहीं मारेगा वो। तो ये वाली कंडीशन से हम लोग ये चेक कर रहे हैं। और ये वाली जो कंडीशन है हमारी वो ये इंश्योर करेगी जब हमारे पास एंड में चार ही आइटम्स बचे होंगे तभी कॉल मारें। मतलब जो करंट पोजीशन दिख रही है उसको और आइटम काउंट जो है उसके बीच में अगर पाँच का डिफरेंस है तब वो नेक्स्ट कॉल मार देगा। तो अगर मैं इसको सम अप करूँ तो ये वाली जो कंडीशन है वो हमें ये बताती है कि टोटल रिजल्ट्स और आपके लेआउट मैनेजर के अंदर जितनी भी आइटम्स हैं उसका जो काउंट है वो बराबर हो चुका है, तो नेक्स्ट रिक्वेस्ट नहीं जाएगी। और ये वाली जो कंडीशन है वो ये कहती है कि अभी करंटली जो आपकी विजिबल पोजीशन है और जो आपके लेआउट मैनेजर के अंदर टोटल एलिमेंट्स हैं उनके बीच में अगर पाँच का डिफरेंस है तो नेक्स्ट रिक्वेस्ट मारें। तो इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले पेज नंबर को प्लस प्लस कर देंगे कि भैया नेक्स्ट पेज का डेटा ले आना, और उसके बाद यहाँ पे मैं गेट न्यूज़ को दोबारा से कॉल कर दूंगा। तो इस तरीके से हम लोग नेक्स्ट पेज की रिक्वेस्ट मारेंगे। तो यहाँ पे मैं एक लॉग स्टेटमेंट लगा देता हूँ जिससे हमें पता चल जाएगा कि रिक्वेस्ट गई है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ लॉग डॉट डी और यहाँ पे हम लोग अपने टैग का यूज़ करेंगे और यहाँ पे मैं लिखूँगा रिक्वेस्ट सेंड फॉर और यहाँ पे अपना पेज नंबर लिख देते हैं और इसको रन करते हैं, देखते हैं क्या आउटपुट आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐप रन हो चुकी है। यहाँ पे लॉग कैट पे जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट पेज के लिए रिक्वेस्ट जा चुकी है। तो इसको मैं स्क्रॉल करता हूँ, जैसे ही हम लोग एंड पे पहुँचेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिफ्टींथ आइटम विजिबल था और ट्वेंटी आइटम्स ही हमारे पास। तो सेकंड पेज के लिए रिक्वेस्ट जा चुकी है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं और भी स्क्रॉल कर पाऊँगा। तो इससे पहले जब मैंने रन करी थी ऐप तो ये वाली जो स्क्रीन थी हमारी लास्ट स्क्रीन थी, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं अब हमारे पास और भी डेटा है।
तो इसको मैं एंड तक स्क्रॉल करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्टी सेवन आ रहा है हमारे पास, क्योंकि ये जीरो से शुरू होता है और total item count thirty eight हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसी सेकंड रिक्वेस्ट गई थी हमारे पास तो टोटल काउंट जो था वो थर्टी एट हो गया था। मतलब हमारे लेआउट मैनेजर के अंदर total thirty eight items bind हो गए थे। उसके बाद उसने कोई रिक्वेस्ट नहीं भेजी है। अब यहाँ पे हम लोग बिल्कुल एंड पे हैं तो उसने कोई और रिक्वेस्ट नहीं भेजी है। तो इस तरीके से हम लोग इसमें पेजिंग इंप्लीमेंट करते हैं। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो जो भी लॉजिक है वो मैंने यहाँ पे लिखा है, आप इसको दोबारा से रिविजिट कर सकते हैं, आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने क्या किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो हम लोग एक नई एक्टिविटी खोलेंगे। इस वाले यू आर एल को हम लोग एक वेब व्यू में खोलेंगे। जिस तरीके से इन शॉर्ट्स पे होता है कि आप किसी आइटम पे क्लिक करते हैं तो वो आपको पर्टिकुलर न्यूज़ पे ले जाता है, तो वही हम इंप्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। मतलब इसको हम लोग वेब व्यू में खोलेंगे। उसके बाद देखेंगे कि इसके अंदर एड्स कैसे लगाते हैं। तो ये पूरी एक सैम्पल ऐप होगी जिसको आप यूज़ कर सकते हैं, इसको पब्लिश भी कर सकते हैं। आप डिफरेंट डेटा के साथ इसको पब्लिश कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि इसके साथ हम एक ए पी आई का ट्यूटोरियल भी बनाएं कि ए पी आई कैसे बनाते हैं। हम अपनी खुद की ए पी आई बनाएंगे, वहाँ पे हम कोई भी डेटा होस्ट कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ घुट घुट मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है I T में, I T I T I T I T I T I T I T में, I T I T I T I T.